कैसो निल, चीहा रेक्स की कैसो निल, मैदे जिगर से रोख हटाए, आतों को मजबूत बनाए, कैस अफारा दूर भगाए, रेक्स की कैसो निल, टेबलेट्स और सीरा उस पर भी सरकार के कहीं न कहीं बुरी निगा है, हमाई साथ बात करने के लिए फिरोजबख्त सहाब हैं, जो खास्तों सब माइनोर्टी इसूश पर काफी पैनी निगाह रखते हैं, क्या कहेंगे, पहला रियक्शन क्या होगा, जो सरकार ने पहला कदम जो उठाया है, जिस मैं समझता हूं कि दुनिया की बेथरी निउनिवर्सिटीज में एक है, जहां पर कौम के लोग भी और हमारे भाई भी दूसरे लोग भी वहाँ पर जाकर स्टडी करते हैं, और ये जो अब आप बता रहे हैं कि हकूमत की तरफ से गलेबन एक इसारा ये किया गया, फीलर द राजिश है, और इसमें मैं कम्प्लीटली मैं इसमें समझता हूं, उसमें जिम्मेदारी जो वी-सी तलत साहब हैं उनकी है, अब समझना हमें ये है, कि देखिए ये तो एक जो तलत साहब आये थे, ये प्लांटिड वी-सी हैं, और ये कॉंग्रेस के दमाने में आये थे, को कांगरेस ने प्लांट किया था यहां पर अपना आदमी समझ के अब इनके साथ मसला यह हुआ मैं बहले थोड़ा तफसील से जाऊंगा तो दो एक मिनट और लूँगा इनके साथ हुआ यह कि कुछ काम इन्हों ने ऐसे किये जामिया में आके जो के बहुत ही इस किसम के काम थे जिनको हम करप्ट डील्स बोलते हैं मिसाल के तौर पर बेशुमार इन्हों ने दाखले इस तरह के किये जिनका मतलब रूल्स रेगॉलेशन से कोई ताल्लक नहीं था उनको ताथ पर लग दिया गया थे और भी वह से चीज़े थी अब यह देखिए कि जामिया के अंद मौलाना अजाद चेर एक ऐसे शख्स को दे दी गाई देखे चेर का मकसद यूनियस्टी में यह होता है कि कोई बड़ा शख्स है महात्मा गांदी है पंडित नहरू है मौलाना अजाद है पटेल है कोई भी है तो चेर पे आदमी काम करता है रिसर्च करता है किताब लिखत है या कुछ पेपर लिखता है फोटोग्राफ जमा करता है मौलाना अजाद चेर के तालुक से वहां कोई काम नहीं किया गया इसी तरह से नौ चेर और हैं वहां मिसाल के तौर पे लजिया सज्जाद जहीर चेर है तो सज्जाद जहीर चेर के ओपर इनोंने एक ऐसे शख्स को मसलत कर दिया जिसको उर्दू नहीं आती ठीक है वहां एक शोहिनी हैं वहां एक एमसी आर्सी की लेक्चर प्रोफेसर हैं अब उन बिचारियों को उर्दू का अलिफ बेते नहीं पता उनको उन्होंने सज्जाद जहीर चेर दे इसी तरह से महात्मा गांदी चेर मतलब एक पूरा घपला है तक रीवानद पंच साल में पंच साल में तस चालिस पैंटिस चालिस लाएक नोगों को रिसर्च के लिए आपसपे जिसकिए आप समझे टिलिफ से बचलए zwischen वह चैजा जो है इन पर चिस और चीजों कहए लिए वो सरक्रा किल यहां 15 चाहे ठीज जो बिल्बी हमारी लोगों से बात हुई है तो लोगों का यह कहना है अगर उनके अंदर जड़ासी भी वह है कौम की आगर जड़ा से भी दर्द है या हिंद काउम छोड़ दीजे बलकि यह कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं समविधान पर हमला है जो माइनोर्टी करेक्टर उखतम करने कोशिश की जा रही है तो उन्हें इस्तीफा दे देना चाहिए हाँ देखिए आपका बड़ा सवाल है क्या है इसमें देखिए जो कानून है वो तो है समविधान है अपनी जगह है कानून हिंद कहता है आर्टिकल 25 और आर्टिकल 29 यह कहता है कि अगर आपका कोई माइ मीडियम स्कूल है यूनिवर्सिटी है मदर्सा है कोई और दर्सगाह है तो उसको कानून के हिसाब से उसी तरह से चलते रहना चाहिए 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 वो उर्दू हो या सिंदी हो या कोई भी जबान हो या पंजाबी हो तो उसको वैसे ही चलते रहना देना चाहिए मैं म minority کردار قانون के तहट चल रहा है तो उसकी आप हिफादत करते हैं ठीक है लेकिन ये बात आपने बिल्कुल सही कही जो लोगों से आपने पता लगाया कि इनके उपर कई केसिस करपशन के चल रही हैं कई केसिस ऐसे हैं कि इन्होंने जामिया को खास एक स्टेटस दिलाने के लिए इन्होंने काफी जो है पैसा उसमें खर्च किया गिफ्ट देने में तो ये लजामात इनके उपर हैं इन लजामात से बरी होने के लिए और सरकार की खुशनूदी के लिए सरकार को खुश करने के लिए इनों ने गालिबन ये काम किया है जिसकी वज़ा से यूनिवर्सिटी तो बरबाद होगी ही एक मैं समझता हूँ एक पूरी तारीख है इस यूनिवर्सिटी की इस साकिर हुसैन जुड़े में है मौलाना अजात का भी कहीं ने कहीं इस यूनिवस्टिटी से तालुक है, महात्मा गांधी का है तो उन तमाम जो हमारे लीडरान हैं, अकाबिरीन हैं, उन तमाम अकाबिरीन की मेहनत के ओपर ये जो वीसी सहाब हैं तलत सहाब इस तना की हरकात और सकनात करके पिछली सरकार में जिस तरह से कपिल सिब्बल ने एफिड़ेफिट दाखिल किया था और कहा था कि इसको माइनोर्टी ही इदारा रहने दिया जाए, लेकिन अब जिस तरह से सरकार ने दूसरा एकिड़ेफिट दाफिल किया है और उसमें दो चीजें काफी एहम हैं जो सरकार के जरीए कही गई हैं एक वो यह कहा है कि यह कभी माइनोर्टी इदारा रहा ही नहीं और दूसरी बात यह जो कही है वो यह कही है कि यह माइनोर्टी के जरीए कायम नहीं किया गया देखिए ऐसा है ये जो जज्जमेंट आया था बाशा का उसके तालुक से जो भी इसका केस सेला था तो ये बात सेटल हो गई थी ये गानूनी तोर से के जामिया का जो किरदार है जैसे एम्यू का है वो अखलियती किरदार है मैं फिर कहूंगा कि मैं माइनौरिटी मैजौरिटी के जगड़ों में नहीं पढ़ना चाहता मैं तो ये सोचता हूं कि अगर आपके हाथों में दम है अपने काबलियत से आप आगे बढ़िए और एक अच्छी पोजिशन पर जाईए लेकिन जब एक कानून बन गया और कपि इडिकेशन डाल दी कि ये जामिया जो है माइनौरिटी एदारा हैं तो मेरा ख्याल है कि बतार वी सी उनको उसकी हिफादत करनी चाहिए अब जिस तरह जाए दूसरी बात बात पूरी करनों शेकिल साब या तो साफ होकर सामने आएं पीछे परदे में पीछे रहके या तो मेरे खाल से इडारे को बरबात कर रहे हैं या अपनी साख को भी तबा कर रहे हैं जो बतार वी सी इनको मुझे नहीं लगता कि आगे कोई बहुत अच्छा होदा मिलने वाला है अच्छे कुस सालों में देखने में या रहा है खासतोर से मुस्लिम इंस्टिوट सन्म की बड़े बात करें चाहे वह अलिगड़ की बात करें या adaवाद यूंछाद यूंवस्टि बात करें जामे मिलिया इसलामा की बात करें तो यही सामने आता है कि कोवर्म gemण्न अब जिस तरह से इस मामले में कोर्ट में कोई भी वकील नहीं गया जामिया का तो अब इसको किस तरह से जो मुस्लिम और्गुनेशन है जो माइनॉर्टी के लिए काम कर रहे हैं वो किस तरह से केस की पैरवी करेंगा लेकिन जोसे अपनी बात को आगे बढ़ाओ बाजपाई अपनी बात को आगे बढ़ाओं लेकिन जो सरकारी अफसर होता है वो काईदे से कानून पे चलता है उसको कानून पे चलना चाहिए लेकिन इसमें भी कोई दोराई नहीं है इमानदारी की बात ही है कि सरकार जिसकी होती है वो चाहता है कि जो भी अफसर है मेरा जिसको मैंने कहीं फिट किया है बत और VC या किसी अहम जगा पर तो सरकार चाहेगी कि वो मेरा जो जिस तरह का मेरा एजंडा है उस एजंडा पर चले तो अब मौझूदा सरकार चाहती है कि Minority किरदार जो है इसका जामिया का या लेगल का उसको हटाया जाए तो उनके ओपर बड़ा प्रेशर होगा तो मेरे खायल से उनको बतौर एक बड़ा बड़ी जगा है जो भी वीसी होता है जामिया का कोई छोटी मोटी हस्ते नहीं माना जाता उनको चाहिए था किस किरदार की इसके Minority किरदार की वो हफाज़त करते और वकील को भीशते बलके मैं तो कहता हूँ कि अच्छे से अच्छे वकील को भीशते जैसे कपल सिर्बल जैसे वकील है उसी टाइप के किसी वकील को वो भीशते और जामिया के जो अखलियत किरदार है हिसकी हिफाद़ दूब करते शुक्रे रहते फिरोजबक्त सहब जो पूरी तरह से सवाला उठा रहे थे वी सी के उपर जामिया के वी सी के उपर कि उनके जर्ये जिस तरह से कुछ चीजें ऐसी की गई हैं जिसको लेकर इनक्वारियां भी चल रही हैं और वो इनी सारी चीजों से बचने के लिए सरकार के पक्ष में काम करते हुए नजर आ रहे हैं